Hello friends, welcome back to my channel Agrostudies में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं BSc AG second semester fundamental of entomology के very very most important question के बारे में बात करें, ठीक है। तो आज का हमारा जो चैप्टर है, हमारा चैप्टर नंबर 18 है। देखिए चैप्टर को ध्यान में नहीं देखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में ध्यान देना है। मैं हमेशा यही करता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले जो हमारा है टैक्सोनॉमी, ठीक है, इसका importance and history and development, ठीक है। तो सबसे पहले वर्गीकरण देखेंगे, ठीक है। तो वर्गीकरण का कुछ इतिहास है, ठीक है, यानी कि कीटों का वर्गीकरण किस प्रकार से हुआ था, इसका बहुत सारा इतिहास है, ठीक है। आदिकाल से मतलब जब से हमारे यदि देखा जाए मॉडर्न युग है, मॉडर्न युग में बहुत सारे मतलब ऐसे ऐसे साइंटिस्ट आए यानी इंटोमोलॉजिस्ट आए थे जो कीट वर्गीकरण में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाए थे। तो उसी के बारे में बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जानवरों के वैज्ञानिक नामों में अस्थायित्व व सार्वभौमिकता को बढ़ावा देने के लिए 1901 में बर्लिन में जीव विज्ञानी नामकरण का एक अंतर्राष्ट्रीय कोड विकसित हुआ था। इनके अनुसार अनुसार ठीक है, अप्रत्यक्ष जातियों का वर्णन एक नमूना एक नमूना पर आधारित होना चाहिए, चाहे वह पुरुष हो या महिला। इस नमूने को होलोटाइप, क्या कहते हैं, होलोटाइप के रूप में प्रस्तुत किया जाना चाहिए तथा होलोटाइप के साथ वर्णित विपरीत सेक्स नमूने की नमूने को होलोटाइप कहा जाता है। इस इन दोनों नमूनों को मिलाकर पैराटाइप कहा जाता है। यह नाम लैटिन भाषा में दिए गए हैं। पहला देखिए, सबसे पहले ध्यान दीजिएगा कि पूर्ण नाम में लेखक का नाम प्रजातियों के नाम के बिना किसी भी विराम चिन्ह के बिना लिखा जाना चाहिए। कोई भी यदि इंटोमो इंट, मतलब इंसेक्ट का यदि उसका वैज्ञानिक नाम लिख रहे हैं तो उसके लेखक का नाम बिना कामा के द्वारा लिखा जाना चाहिए। इसके बाद सामान्य नाम एक साधारण तथा ठीक है मिश्रित शब्द होना चाहिए। इसके बाद वर्गीकरण की मूल जैविक इकाई जो होनी चाहिए वो स्पेसिस होनी चाहिए। इसके बाद यह कि बायोटाइप तो क्या होता है, सबसे पहले ये ध्यान दीजिएगा कि एक ही जाति के समान व्यक्तियों, ठीक है, सॉरी व्यष्टियों का समूह, एक ही जाति के समान व्यष्टियों का समूह बायोटाइप कहलाता है। क्या कहलाता है? एक ही जाति की समान, कोई भी एक ही जाति, Entomology में इंसेक्ट में कोई ग्रेस हॉपर है तो ग्रेस हॉपर की ऑर्डर क्या आर्थोप्टेरा है तो आर्थोप्टेरा जाति की मतलब जाति की समूह, ठीक है, जो होते हैं उनका एक समूह जो होता है अगर होगा, ठीक है, व्यष्टियों का समूह हमारा बायोटाइप कहलाएगा। इसके बाद ये स्पीसीज, तो ये एकल सदस्यों का एक समूह है, या क्या है, एकल सदस्यों का एक समूह है जो अपनी संरचना में समान होता है। क्या होता है? अपनी संरचना में समान होता है, जो अंतर संयोग करने में सक्षम है, ठीक है, इसके बाद और उत्पादन कर सकते हैं, लेकिन एक ही समय में प्रजनन की क्रिया से अन्य समूह भी, सॉरी, अन्य समूह से अलग हो सकते हैं। इसके बाद दिया गया है सब स्पीसीज, तो वह वर्ग है जिसमें किसी जाति के उन सदस्यों को रखा जाता है जो उसी जाति के दूसरे सदस्यों से आनुवंशिक लक्षणों में थोड़े से अलग होते हैं। ठीक है, जैसे ग्रेस हॉपर है तो ग्रेस हॉपर में बहुत सारी प्रजातियां हैं, जैसे दीमक है तो दीमक की दीमक की सात प्रजातियां हैं, तो उसी के अनुसार मतलब उन्हें बांटा गया है। ठीक है, इसके बाद जेनस, तो सबसे पहले लैटिन भाषा, जो जेनस शब्द हमारा लैटिन भाषा शब्द है, जीवों के वर्गीकरण की एक श्रेणी होती है जो एक वंश में एक दूसरे से समानताएं रखने वाले कई सारे जीवों की जातियां आती है। इसके बाद फैमिली, तो अंग्रेजी वर्ड है हमारा फैमिली। ठीक है, तो जीव वैज्ञानिक वर्गीकरण में प्राणियों के वर्गीकरण की एक श्रेणी होती है। एक कुल में एक सारे दूसरे से समानताएं रखने वाले कई जीवों के वंश आते हैं। इसके बाद इम्स द्वारा दिए जाने वाला वर्गीकरण है। तो सबसे पहले के पहले जो वर्गीकरण दिया था इम्स ने दिया था। क्लास हमारा इंसेक्टा, सब क्लास हमारा एप्टे एप्टेरियोगोटा, ठीक है, एप्टेरियोगोटा। इसके बाद हमारा दूसरा सब क्लास था हमारा पेटेरियोगोटा, ठीक है, टेरियोगोटा हमारा था। उसके बाद हमारा अपटेरिगोटा था, ठीक है। तो पहला हमारा देख लेते हैं ऑर्डर ए। तो हमारा ऑर्डर ए में क्या हमारा आता था, थाई सेंसर, ठीक है, सॉरी थाईसेनुरा, ठीक है, थाईसेनुरा हमारा आता था, ठीक है। इसके अंतर्गत ब्रिस्टल, सिल्वर फ्लाई, ठीक है, सिल्वर फिश, इसके बाद फायर कोटर, ठीक है, ये सारे इंसेक्ट आते थे। ऑर्डर बी में हमारे डिप्लूटा, ठीक है, तो डिप्लूटा हमारा आता था, ठीक है। इसके बाद हमारा तीसरा ऑर्डर जो हमारा था, ठीक है, वो हमारा क्या था, प्रोक्टूटा, ठीक है, प्रोक्टूटा। तो इसमें हमारा टेल्सन, ठीक है, ट्रेल्स नामक कीट आते थे। इसके बाद ऑर्डर डी में हमारा कोलिन कोलिन बोला, तो इसमें हमारा स्पी स्पीरा, ठीक है, ट्रेल आते थे। इसके बाद हमारा सब क्लास सेकंड हमारा क्या है, टेरियोगोटा। तो ऑर्डर हमारा ई जो है, ठीक है, इसमें जो हमारा आता था इफीमॉर्फ मॉर्फोप्टेरा आता था, ठीक है, जैसे हमारा मोईफ्लाइस। इसके बाद हमारा ऑर्डर एफ में क्या था कि ओडोनेटा हमारा आता था, ठीक है, ड्रैगन फ्लाइस। इसके बाद ऑर्डर जी में हमारा क्या था, पेलियोकोप्टेरा, ठीक है, इससे हमारा स्टोन फ्लाइस आता था। इसके बाद हमारा इंडोप्टेरियोगोटा हमारा आता था, ठीक है। तो इंडोप्टेरियोगोटा में पहले हमारा कौन सा हो गया, तो पहला हमारा हो गया न्यूक्रोप्टेरा, ठीक है, सॉरी म्यूक्रोप्टेरा, ठीक है, इसका कोलिप्टेरा एंड स्टेप्सीप्टेरा, ठीक है, तो ये सारे हमारे आते थे।
तो सबसे पहले हेमिप्टेरा जो हमारा होता था, ठीक है, को दो उप श्रेणियों में विभाजित किया गया, ठीक है, जैसे होमोप्टेरा और हेटेरोप्टेरा। लेकिन हाल ही के वैज्ञानिक होमोप्टेस को निश्चित रूप से एक अलग गुण, ठीक है, के रूप में मानते हैं, जिससे यह हेमिप्टेस से अलग हुए। इस प्रकार कीटों का जो अध्ययन था गणों के अंतर्गत आता है। इस जयप साधारण तौर से काय लाई जाने वाली रोग श्रेणियाँ निम्नलिखित हैं। पहला जैसे जगत क्लासिफिकेशन, जब जगत क्लासिफिकेशन करते हैं तो कुछ इस बेसिस पे कर, जैसे जगत हो गया, संघ हो गया, वर्ग हो गया, गण हो गया, कुल हो गया, वंश हो गया, जाति हो गया, तो इस बेसिस पर क्लासिफिकेशन करते हैं। दूसरा हमारे थे हमारे कैरोलस लीनियस को जानवरों और पौधों के वर्गीकरण के पिता के रूप में माना जाता है। ठीक है, उन्होंने केवल सात कीटों को केवल सात गणों में बांटा गया था। पहले कोलियोप्टेरा, लेप्टोप्टेरा एंड डिप्टेरा, इसके बाद सॉरी पहले कोलियोप्टेरा था, दूसरा हमारा हेमिप्टेरा था, तीसरा हमारा क्या था लेप्टोप्टेरा था, इसके बाद न्यूरोप्टेरा था, इसके बाद डिप्टेरा था, इसके बाद हेमिप्टेरा था, इसके बाद एप्टेरा था। ठीक है, तो हमारा जो डिप्टेरा था सबसे बड़ा था। ठीक है, इसके बाद देख लिया जनियल ने 40 गणों को पहचाना, ब्रूस मेलिंडर और कारपेंटर ने, ठीक है, 27 गणों की पहचान की। इसके बाद इम्स और प्रूसी ने 29 कर दिए। जो हमारे इम्स का जो क्लासिफिकेशन था यही माना जाता है। ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। और एजिंग और मरनी ने, ठीक है, 33 ऑर्डर दिए, राज ने 28 ऑर्डर, ठीक है, जूची वुड दिए। ठीक है, तो कुछ इस प्रकार से था। तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा जो हमारे कैरोलस लीनियस के जितने भी आ, मतलब गण दिए थे, ठीक है, बांटे थे कीटों को सात गुणों में बांटे थे, तो सातों गुणों के लक्षण याद कर लीजिएगा। और किसी के महत्वपूर्ण जो गण हैं उनके बारे में, मतलब फैमिली के बारे में पढ़ लीजिएगा। जैसे हमारे सॉरी हमारे हेमिप्टेरा है, तो हेमिप्टेरा के जैसे एग्रीडिप्टेरा है, ठीक है, तो उसके लक्षण, ठीक है, जो हमारे लाभदायक होते हैं, ठीक है, उनके लक्षण बात कर लीजिएगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, और जल्द ही नई वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। ऐसी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए चलते हैं आगे। धन्यवाद।